ममस्कार नियुसेटीन मद्यफ्रदेश शत्तीजगर देख रहे हैं आप और रायपूर से बड़ी खबर है एडी की कारिवाही से बचाने का जांसा देकर दर्जन भर आपकारी अधिकारियों से ठगी करने वाले शातिर ठग को गिरफतार किया गया है पांच लाख रुपए लेकर कारवाई से बचाने का जांसा दिया गया था अमरावती महराश्टी से दो अंतराज्जिये शातिर ठग गिरफतार हुए हैं अरुपी ठग अश्मिनी भाटिया और निशान जांगडे को रायपूर लाया गया है एडी डारिक्टर से डारिक्ट मिलवाने का जांसा देकर पचास पचास लाख रुपए में सौदा कर पांच पांच लाख रुपए एडवांस नोंने वसूल लिये थे पुलिस आज चार बजे पुरे मामले का खुलासा करेगी राखी थाना अलाखे का ये मामला है ये बड़ी खबर बदादें आपको के एडी की कारवाई से बचाने का जहासा देकर दरजन भर आपकारी या दिकारियों से ठगी करने वाले शातिर ठग गिरफतार किये गए गए पांच लाख रुपे लेकर कारवाई से बचाने का जहासा दिया था योगल तेवारी नियूस 18 संवादाता हमारे साथ जुड़ गये हैं योगल कैसे ये ठगी की वारदात को अंजाम दे दिया वो भी अफसरों को आपकारी अधिकारियों को अधिकारियों को बचाने के लिए और दिकारियों के अधिकारियों से मिलाने के लिए पचास-पचास लाक रुपए में साथा करने की बात है वो सामने आ रही है फिर आज पांच-पांच लाक रुपिया एडवांस वसूले गये थे और इस मामले में जो की गिरिकारी अंतरा जिक ठगों की की गई है पुलिस इस मामले पर पूरी जो फुलासा है वो चार बिल्कुल बिल्कुल लेकिन एक सवाल जरूर खड़ा होगा यूगल की आपकारी अधिकारी उन्हें डर किस बात का था कि अगर उन्होंने पांच लाक रुपए दे दिये किवलिस बिना पर कि उनके उपर एक्शन ना हो यानि कि वो भी कुछ गलत कर रहे है इस पर भी जाम दिया गया था लेकिन सब तो अभी भी है कि आखिर कैसे जहांसे में अधिकारी है पढ़े लिके लोग है और जवाबदार अधिकारी है वो कैसे आ गये पुलिस पूरे मामले की जांच कर रहे है और समय पर एडी की परवाई है होती रही है तो हो सकता है कि इसका भाय दिखा करके इस तरके जो रखम की वसूली की रही है ठाजी की रही है अब पुलिस पूरे मामले पर फुलासा करेगी ये चले शुक्रिया युगल पूरी जानकारी के लिए अगे बढ़ेंगे और दिवास से बड़ी कबर है बारहाजार के रिश्वत लेते पटवारी गरबतार किया गया है योडवलू ने रंगेहाद पटवारी को धर्दवोचा मर्जापुर में पदस्त था पटवारी बावुलाल पांचाल जमीन पटवारे लेकर रिश्वत मांगी थी पटवारी ने यह बड़ी खबर देवास से है जहां बारहाजार के रिश्वत लेते पटवारी को गरबतार किया गया है योडवलू ने रंगेहाद पटवारी को पकड़ा है मिर्जापुर में पटवारी बाबुलाल पांचाल पदस्त था बड़ाजारा की जमीन पटवारे के वज में पटवारी बाबुलाल पांचाल ने रिश्वत मांगी थी और बारहाजार रुपे रिश्वत ले भी रहा था उसी दौरान इओ डबलू ने इसे रंगे हाथों पकड़ लिया धर दबुचा ये बड़ी कारवाई पटवारी के खिलाफ हुई है बारहाजार रुपे रिश्वत लेते वे पटवारी को पकड़ा गया है बाबुलाल पांचाल मिर्जापुर में पदस्थ है पटवारी और जमीन पटवारी की एवज में पटवारी बाबुलाल पांचाल ने पपीड़तों से बारहाजार रुपे रिश्वत लीदी और सुकमा से बड़ी कबर मुटभेड में एक मावादी धेर हो गया है अर्रा बोर उठाना अलाके के जंगलों में ये मुटभेड होई है मुटभेड के बाद जवानों ने सर्चिंग तेज कर दिये पुलस ने मुटभेड की आधिकारिक पुस्टी अभी तक नहीं किये है लेकिन ये बड़ी सफलता माने जा रहे है सुखमा से बड़ी खबर है जहां एक मावादी को मुटभेड में धेर कर दिया गया है सुखमा के अर्रा बोर थाना अलाके के जंगलों में ये मुटभेड हुई है नकसलियों से और इस मुटभेड में एक मावादी मार गिरा गया है धेर कर दिया गया है अलगी मुटभेड के बाद जवानों ने सर्चिंग तेज कर दिये सर्चिंग पर है अभी जवान पुलिस ने मुटभेड की अधिकारिक पुस्टी अभी तक नहीं कि लेकिन जो सोस्टिस के अवाले से खबर है अभी जवान अभी भी सर्चिंग पर लगे वे सते नाराण चांडग अमारे साथ जुड़ गया है सते नाराण ये बड़ी सफलता हम कहें एक मावादी को धेर कर दिया गया क्या और अपडेट है जानकारी है इससे जुड़ी हुई अब आपको लागातार जो है एराबो थाना शेतर में मावादियों के होने की सुचना मिल रही थी इसके बाद आज सोबर डियार जी टीम को उस और ऑपरेशन के लिए रावाने के गया था और एराबो थाना शेतर के कोछी दूरी पर जो है मावादियों और जोणों के बीच मुडबेड हुई जिसमें एक नक्षियों मार्ग रहा है जिसका नाम सोडी जूला बता जाया रहा है जो जन्तरना सरकार का अड़र्स था और काफी इस लाके में जैसकी इसको जो है मार्ग रहने में जवानों को सपलता मिली है हलांकि अभी मौके पर जवान मौझूद है आजपस लाके की और सर्चिंग की जा रही है ज़िस जवान वापस रव और खाना पहुंचेंगे तो उसके बाद जोड़े पुली से पर तो पाएगी जी चलिए शुप्रिया सतिना रणा आपका इस पूरी जानकारी के लिए आगे बढ़ेंगे रायपूर से बड़ी खबर है पुलिस ने एडवाईजरी जारी किये है रायपूर से बड़ी खबर है बेटिंग सक्ता जुआ के विग्यापन बें किये जाएंगे विग्यापन यह यह एड़्वाइजरी जारी हुई है, रायपुर SSP प्रशान तक गर्वाल ने एड़्वाइजरी जारी की है और प्रचार प्रसार पर पचास हजार का जुर्माना भी हो सकता है और तीन वर्ष के सजा का भी प्रावधान है जो भी एड़टाइजिंग एजनसीज सक्टा बैटिंग या जुगा के विज्ञापन करते हैं उन पर ये बड़ा एक्शन हो सकता है पचास अजार रुपय तक का जुर्माना और तीन साल की सजा का भी प्रावधान किया गया है एड़वाईजरी एसेसपी प्रशान रुवाल के जरीए जारी की गई है आपको एक बार फिर बता दें एड़वाईजरी जारी हुई है पुलिस के जरीयर रायपुर में बैटिंग सक्टा बैटिंग सक्टा और जुगा के विज्ञापनों और पूरी तरह से बेहन लगा हुआ है और इतना है नहीं विज्ञापन एजेंसियों के लिए ये एड़वाईजरी है जिसके तहट अगर प्रचार प्रसार करती है एड़वाईजिंग एजेंसी जुगा बैटिंग सक्टा की तो उन पर बड़ा एक्शन होगा पचास हजार उपे जुर्माना भी उन पर लगाए जा सकता है और जो जिम्मेदार होंगे जो और उपी होंगे उनके खिला उन्हें तीन साल तक की सजा भी हो सकती है आगे बड़ी के रायगर से बड़ी ख़बर है आदी पुरुषपर धिरेंदर शास्त्री का कठा अक्षपंडि धिरेंदर शास्त्री ने मेकस से सवाल पूछे हैं भगवान हनुआन क्या क्या नहीं है जड़ा बताएं हन्ान जी भगवान हैं वानरों के राजा हैं हन्मान जी माहराज चारों लोग के राजा हैं हन्मान जी ऐसी भाशा का प्रेयोग भींगी नहीं करते थे ऐसी फिलम बनाने वालों को भगवान सद्वुधि दे एक सज्जन कह रहे थे अभी कोई फिलम बाले हम तो के हम तो इन सब में बहुत जाजा पड़ते नहीं है उन्होंने कहा कि हनमान जी भगवान नहीं है हनमान जी तो सेवक हैं हम उनको यही जवाब देना चाहते हैं कि हनमान जी क्या नहीं है यह पूछा जाए हनमान जी भगवान है हनमान जी स्वामी है वानरा अडाम धीसम वानरों के राजा है हनमान जी दास भी है लिकन हनमान जी राम जी के खास भी है अभी आजकल कुछ दिनों पूर्म में एक फिल्म आई उसमें हनमान जी को ऐसा बनाया कि बीर बजरंगी बली बचाएं हम उसको हम पूरी तो देखे नहीं हम तो इन सब में पढ़ते नहीं पर किसी ने हमें दिखाया हमें देखकर इतनी हसी आई कि अगर हनमान जी कहीं हों और जिनोंने जी लिखा है और वो फस गए और प्रधानमत्री नरेंदर मोदी ने आज बूत कारिकरताओं को संबोदित किया वहीं सुक्मा के संजय सोडी ने प्रधानमत्री मोदी से सवाल पूछा शक्ती केंदर कर्मा एक के प्रभारी है सोडी और उन्होंने किसानों से जुड़ी योजनाओं के बारे में प्रधानमत्री नरेंदर मोदी से सवाल किया किसान और बीजे कॉंग्रेस और बीजेपी सरकार की योजनाओं में के अंतर पर उन्होंने पीएम से सवाल किया था इसके बाद पीएम मोदी ने कॉंग्रेस की पिछली सरकारों पर निशाना साथा किसानों के साथ चल करने का आरूफ की लगाया मैं संजे सोडी सक्ति केंद्र करमांक एक सुक्मा का प्रबारी हूं मैं चतिस गड़ के अंतीम चोर सुक्मा जीला का निवासी हूं जिसको आप सब नकसल गड़ के रूप में जानते हैं मैं दक्चिन बस्तर के उन आदिवासी बाईयों के विसाय में वहां के अन्य समाज के जो किसान हैं उनके विसाय मैं कहना चाहता हूं उनके पास उपजाव जमीन होने के बावजूद आज वो पिछड़े हैं तो मेरा सवाल है आज पुरे बारत देश के किसानों की तरफ से समान्य प्रदान मंत्री जी किसानों के हीत में एक अपरोच कॉंग्रेश की सरकार में रही और एक अपरोच बारती जनता पार्टी की सरकार में हम देख रहे हैं इस अंतर को हम समान्य जनों को आम जनों को कैसे बता सकते हैं और उन्हें कैसे समझा सकते हैं कॉंग्रेश की एकी निजी थी पहले किसानों को संकट में पढ़ने दो और फिर करद माफी के नाम पर जूट बोलकर वोट की फ़सर काटो यह उनका तरीका रहता था आपने दस साल में कॉंग्रेश ने कुछ हजार करूर रुपी की करद माफी का एलान किया लेकिन असली किसानों ने को यह लाब कभी पहुचा ही नहीं है आप जाकर के देख लेना इतनी सारी कभी कभी तो गोज़ा है दो ददिन में करेंगे सो दिन में करेंगे कभी नहीं किया क्योंकि जादातर जो छोटे किसान होते हैं उनका तो बैंक में खाता मी नहीं होता है और वो तो सावकार के पास से और लोगों से पैसे लेकर के अपनी बेतारी की गाड़ी चलाते हैं और इसलिए एक करजमाक्वी के नाम पर राजलिती करते थे देटे नहीं थे और छोटे किसान को तो नसीबी नहीं होता था लेकिन बाज़पा सरकाराज पी-एम आगे बढ़ेंगे मौशून की पहली बारिश लोगों के लिए मुसीबत बन गई दतिया के इंदरगर तैसिल में दो गंटे की बारिश से पूरे कस्वे में पानी भर गया जोगी जोपियों और निशली बस्तियों में पानी भरने से लोग परिशान होते रहे कई घरों में अंदर पानी पहुँचने से सामान भी गया इस बारिश से इंदरगर नगर परिशत की साफ सफाई की पोल खुल गई नगर के शीतला गंज राजा का बाग समित कई बस्तियों में जल भराव की स्थिती देखी गई मैंने सुबह खुद निरिक्षण किया तो कुछ छेत्रों में जो पहली मानसुन की पहली बारिश होई है इससे जल भराव की स्थिती बनी है नगरपालका को निर्देशत कर दिया है और नगरपालका और परसासन मिलके उस जल वराव की समझ्या का निराकन कर रहे प्रदेश में शेहर पानी पानी हो गए है राजनात गाउं जिला अस्पताल में बारिश का पानी घुज गया वहीं बलावदा बाजार में कई स्कूल परीसर भी जलमगन हो गए है धंतरी शेहर में जल जमाव से लोगों की मुश्किलें बढ़ी हुई है तो लग लग जगे क्या असर दिखा रहा है बारिश का पानी ये तस्पीरों के जरीए आप देख सकते हैं पहली तस्पीर राजनात गाउं से है दूसरी तस्पीर बलावदा बाजार से कई जगे जो स्कूल है वो भी प्रभावित हुए हैं स्कूल परीसर पूरी तरह से जलमगन हो गए हैं बच्चों को पढ़ाई करने में खासी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है तो कई जगे जो अस्पताल हैं वो भी उनके अंदर तक पानी जा पहुँचा है और राजनात गाउं से बड़ी खबर है लगातार बारिश मसीबत बनी हुए जला अस्पताल पूरी तरह से जलमगन हो गया अस्पताल के वाड़ों में पानी घुज गया पुरुश और महिला वाड़ को उपर शिफ्ट किया गया है हर साल बारिश में अस्पताल में पानी घुज जाता है ये बड़ी खबर राजनात गाउं से यहाँ पर बारिश का असरत हो है ही लेकिन स्वास्ति विवस्ताओं पर भी सवाल है चुकि हर साल यहाँ पर ऐसी इस्तिती बनती है राजनाद गाउं से ये तस्वीरें हैं जलास्पताल पूरी तरह से एक बार फिर जलमग नज़राया पहली बारिश में हो रही बारिश के चलते जलास्पताल जलमग नहों गया है कि प्रेश के अधी देख सकते हैं कि करमचारी पानी निकालने के लिए जद्दो-जहज कर रहे हैं सूबस यह जद्दो-जहज ज़्यारी है पूरे अस्पताल में पानी भर चुका है साथ ही विडिकल जो वार्ड है जो मरीज के वाड है वहाँ भी पानी भर चुका है और सुबस ये जो है करमचारी वो पानी को निकालने में लगे हैं ये बताएंगे कि खब से लगे हैं आप लोग पानी निकालने में आज सुबह आड़ वज़े से अब किस्ता पानी निकाल चुके हैं अब कंटीनू किस्ता पानी निकालते और अभी भी पानी निकालने की कवायर जारी है साथ ही नीचे जो वाइड है उन मरीजों को उपर भी सिफ्ट किया जा चुका है राकिश यादाओ निउजटील राजनंगाओं बलोदा बाजार से बड़ी खबर है पहली बरसाद में ताला बना सरकारी स्कूल लखमई सत्ती प्राइमरी स्कूल का नजारा दिखा पानी में उतर कर स्कूल जा रहे हैं बच्चे स्कूल जाने के रास्ते में भी पानी भर गया है पानी बहने के नाले ग्रामीनों दरसल नाले पूरी तरह से जाम है और उसका जो पानी है वो अब स्कूलों में जाम भर रहा है पानी बेने के नाले ग्रामीनों ने जाम कर दिये हैं नाला जाम रहने से स्कूल में अब पानी लबालब भरा भुआ है तो ये तस्विरें बलौदा बाजार से जहां बच्चे पानी में जाकर पढ़ने को मच्बूर और उसके साथ लगातार जा रही है